हेलो बच्चों बच्चों इस वीडियो में JEE MAINS के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैट्रिक्स के क्वेश्चन करेंगे। जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं बच्चों कि ये आपका 2019 का पूछा हुआ है, ठीक है। तो अब ये क्वेश्चन बोल क्या रहा है, देखिए लेट ए, ए हमारा क्या है, एक मैट्रिक्स है और ये मैट्रिक्स आपका दिया हुआ है, थ्री बाई थ्री ऑर्डर का मैट्रिक्स है। If A into A transpose equal to identity matrix, ये थ्री क्या दिया है उस आइडेंटिटी मैट्रिक्स का ऑर्डर, then ये हमें निकालना है then modulus of P. P क्या है इस मैट्रिक्स का, देखो ये एक एलिमेंट है, ये पी की वैल्यू बतानी है। ये फिल इन the blanks हैं यहाँ पर, ओके। तो करते हैं, तो हमें क्या करना पड़ेगा, एक मैट्रिक्स दिया हुआ है और तो उसका हमें ट्रांसपोज निकालना पड़ेगा और इन दोनों को मल्टीप्लाई करके हमें आइडेंटिटी मैट्रिक्स ऑर्डर थ्री का बराबर करके फिर वहाँ से हम इक्वेट करके पी की वैल्यू निकालेंगे। तो चलिए, तो मैट्रिक्स ए दिया हुआ है उसका ट्रांसपोज कैसे निकालते हैं, तो ट्रांसपोज निकालने का तरीका ये होता है कि रो को कॉलम में चेंज करते हैं और कॉलम को रो में चेंज कर देते हैं, ठीक है। रो को हमने क्या करेंगे, ये रो है, ये जो जो है रो है, ये क्या करेंगे, कॉलम में चेंज करेंगे और कॉलम को रो में चेंज करेंगे, तो ये हो जाएगा हमारा ट्रांसपोज। तो डायरेक्ट हम कर लेते हैं, जैसे हमारा A into A transpose equal to ये दिया हुआ है, तो ए मैट्रिक्स हमारा कितना हो जाएगा ये, तो zero two Q R P Q minus R P minus Q R. अब इसका हमें ट्रांसपोज, तो क्या करेंगे, रो को कॉलम में, तो ये रो है तो इसको कॉलम में लिख दीजिए, तो जीरो ये टू पी ये आर हो गया। फिर इस रो को कॉलम में सेकंड, तो वह पी क्यू माइनस आर, फिर इस रो को थर्ड कॉलम में चेंज कर देंगे, तो पी माइनस क्यू आर। और ये देखो ये हमारा आइडेंटिटी मैट्रिक्स दिया हुआ है, कितना ऑर्डर का, थ्री ऑर्डर का, तो ये हो जाएगा one zero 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 one zero और जीरो जीरो वन। अब चलिए, अब सिंपल है, अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो मैट्रिक्स ही आएगा। तो चलिए मल्टीप्लाई करते हैं। चलिए यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, रो को कॉलम से मल्टीप्लाई किया जाता है, ठीक है। पहले मैट्रिक्स का रो दूसरे मैट्रिक्स से कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे, तो देखो ये रो को इस कॉलम से, फिर इस रो को इस कॉलम से, फिर इस रो को इस कॉलम से, फिर वैसे ही सिमिलरली सबको करेंगे तो कितना आ जाएगा देखो, तो जीरो को जीरो से किए जीरो टू, तो ये हमारा कितना आएगा फोर क्यू स्क्वायर और प्लस आर स्क्वायर, ये हो गया। सेकेंड वाला करते हैं तो हमारा सेकेंड वाला कितना है जीरो, ये कितना हो जाएगा टू क्यू स्क्वायर और माइनस आर स्क्वायर. थर्ड वाला करते हैं तो हो जाएगा minus two Q square plus R square. फिर अब इसको करेंगे, ये फिर जैसे हमने ये किया तो ये कितना हो जाएगा, तो हमारा आ जाएगा टू, सॉरी ये हमारा कितना आ जाएगा, टू पी तो नहीं आ रहा है, सॉरी यहाँ पर पी नहीं होगा, ये क्यू होगा। क्या होना चाहिए, क्यू होना चाहिए। देखिए एक बार चेक कर लेते हैं, हाँ ये क्यू है ना, ये क्यू है, पी नहीं है। कि यहाँ पर देखो ट्रांसपोज, यहाँ पर ऐसे लिख भी सकते हो अगर कंफ्यूजन है तो। जैसे ए ट्रांसपोज अगर हम करेंगे यहाँ पर ए ट्रांसपोज, तो ये जगह two zero two Q R P Q R minus R और ये पी माइनस क्यू और ये आर हो गया। ठीक है, तो हमने यहाँ पर क्या लिख दिया था, टू पी लिख दिया था, जो गलत था टू क्यू होगा। तो ये मल्टीप्लाई करने पर अब कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा टू क्यू स्क्वायर और ये माइनस आर स्क्वायर. अब इसकी माना हम इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे अब, तो ये हो जाएगा हमारा P square plus Q square plus R square. ठीक है, अब इससे करेंगे तो कितना हो जाएगा ये P square minus Q square minus R square. अब थर्ड रो को इन तीनों कॉलम से करेंगे तो फिर ये कितना हो जाएगा, ये हमारा आ जाएगा ये माइनस टू क्यू स्क्वायर अब प्लस आर स्क्वायर. ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा P square minus Q square minus R square, और ये फिर हमारा पी स्क्वायर और अब plus Q square plus R square. और ये देखो ये हो गया one zero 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 one zero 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 one. तो ये भी मैट्रिक्स, ये भी मैट्रिक्स दोनों इक्वल है, ये भी थ्री बाई थ्री का और ये भी थ्री बाई थ्री का। तो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट हम इक्वल करके हम वैल्यू निकालते हैं। अब इसका मतलब कि ये वैल्यू कितने के बराबर हो, वन का, ये वैल्यू जीरो के बराबर होगा, ये भी वैल्यू जीरो के बराबर होगा। ठीक है, तो लिख देते हैं। तो four Q square plus R square हमारा वन हो गया और P square plus Q square plus R square भी वन हो गया और ये भी तो वही है, सेम है। अच्छा, अब यहाँ से देखो two Q square minus R square one और ये भी वन आएगा तो सेम ही। अब इसको सॉरी वन नहीं जीरो, ये जीरो के बराबर है ना, और ये भी जीरो के बराबर होगा, तो वहाँ से सेमी कंडीशन आएगा। अब देखो ये भी हमारा कितने के बराबर है, जीरो के, तो ये भी लिख लो, P square minus Q square minus R square equal to zero. बस अब इसको सॉल्व करते हैं। चलो ये देखो यहाँ से, ठीक है, two Q square minus R square अगर जीरो है तो यहाँ से हमारा two Q square equal to R square हो गया। मतलब हम यहाँ से लिख सकते हैं क्या, आर स्क्वायर बराबर टू क्यू स्क्वायर। क्लियर है। अब इसको लेते हैं, इसको लेते हैं, इसको लेते हैं, तो ये तो आ गया। अब आज का हम इसको लेते हैं। देखो since four Q plus R square equal to one है, तो आर स्क्वायर बराबर क्या है, टू क्यू स्क्वायर, तो फोर क्यू स्क्वायर और ये हो जाएगा two Q square equal to one, तो सिक्स क्यू स्क्वायर बराबर वन, तो क्यू स्क्वायर बराबर हो गया वन अपॉन सिक्स। ओके, ये भी हो गया क्लियर। अब देखो तो क्यू स्क्वायर निकल गया तो हम आर स्क्वायर निकाल लेते हैं, कहाँ से, यहाँ से, कहाँ से, तो यहाँ से हम निकाल लेते हैं। तो चलिए हम यहाँ से ये निकाल लेते हैं। देखो तो आर स्क्वायर बराबर है टू क्यू स्क्वायर और क्यू स्क्वायर निकल गया तो two into one upon six, तो ये कितना आ जाएगा, ये हमारा आ जाएगा वन अपॉन थ्री, मतलब आर स्क्वायर हो गया वन अपॉन थ्री। हमें निकालना है पी स्क्वायर। देखो क्यों, क्योंकि क्वेश्चन में पी बोल रहा है ना, तो पी की वैल्यू निकालना है। चलिए कैसे करते हैं, अब देखो, अब ये ये देखो, ये देखो यहाँ से, तो ये भी हो गया, चलो ये भी हम ले लिए। अब सिंस चलो यहाँ से करते हैं P square minus Q square plus R square equal to zero है, ठीक है। तो पी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, Q square plus R square. अच्छा क्यू स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, वन अपॉन सिक्स, इसका वैल्यू कितना है वन अपॉन थ्री, एलसीएम कितना हो जाएगा ये सिक्स और ये हो गया वन, ठीक है, ये सिक्स हो गया और हम्म, और ये हो गया टू, तो कितना हो गया थ्री अपॉन सिक्स, तो कितना आ गया वन अपॉन टू। तो P square equal to one upon two, तो हमारा पी बराबर कितना हो जाएगा, plus minus one under under two.
अब हमें निकालना है क्या, हमें निकालना है मॉड पी। तो मॉड पी कितना हो जाएगा, वन अपॉन रूट टू, क्योंकि मॉड हुआ पॉजिटिव तो कितना हो गया वन अपॉन रूट टू। तो इसका answer fill in the blanks में कितना आ जाएगा, वन अपॉन रूट टू, ये हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ये देखो, ये क्वेश्चन आपका 2021 का क्वेश्चन है, JEE MAINS का है, आईआईटी का क्वेश्चन है, 21 का क्वेश्चन मैट्रिक्स का ही है। क्वेश्चन क्या है, let M capital M be three by three matrix with entries from the set. ये देखो एक सेट दिया है जीरो वन टू इसके एलिमेंट है, और ये जो मैट्रिक्स हमारा एम है इसमें जो एंट्री होगा वो इसी सेट के एलिमेंट का होना चाहिए, मतलब जीरो हो या वन हो या टू हो, उसके एंट्रीज, उसके एंट्रीज मतलब इस मैट्रिक्स के एलिमेंट की वैल्यू क्या होनी चाहिए, जीरो होनी चाहिए, या तो वन या तो टू होना चाहिए। ठीक है, अब बोल रहा है the maximum number of such matrices for which the sum of diagonal element of M transpose into M is seven is. अब थोड़ा सा क्वेश्चन को और अच्छे से समझते हैं। देखो एक मैट्रिक्स दिया हुआ है एम, जिसका ऑर्डर कितना है थ्री बाई थ्री, मतलब इसमें कितने एलिमेंट हो जाएंगे नाइन एलिमेंट। अब वो नाइन एलिमेंट की जो वैल्यू होगी वो क्या होना चाहिए, या तो जीरो या तो वन या तो टू होना चाहिए, यही बोल रहा है। अब बोल रहा है कि the maximum number of such matrix, मतलब इस तरह के मैट्रिक्स की संख्या कितना होगा। कंडीशन और क्या दिया, for which the sum of a diagonal element, मतलब कि matrix M transpose into matrix A M, M transpose into M जो मैट्रिक्स बनेगा उसका डायगोनल एलिमेंट का सम कितना होना चाहिए, सेवन होना चाहिए। तो बताओ इस तरह का मैट्रिक्स कितने बनेंगे, ये एम मैट्रिक्स कितने बनेंगे। तो चलिए कर लेते हैं हम। तो इस क्वेश्चन को पहले क्या करूँगा, पहले हम ये निकालेंगे, पहले हम एम ट्रांसपोज इंटू एम निकालेंगे, क्योंकि हमें इसी कंडीशन पर दिया है कि एम ट्रांसपोज इंटू एम का डायगोनल का सम कितना है, सेवन हो, ये कंडीशन दिया। तो इस तरह के मैट्रिसेस कितने बनेंगे। हाँ, मैट्रिक्स एम का एंट्रीज मतलब उसके एलिमेंट क्या होना चाहिए, जीरो हो या वन हो या टू हो, मतलब इस सेट के जो एलिमेंट है जीरो वन टू वही एंट्री होना चाहिए, इसके अलावा कुछ भी नहीं होना चाहिए। तो चलिए हम पहले तो हम ऐसा करते हैं कि यहाँ पर एम मैट्रिक्स नहीं दिया हुआ है तो हम कुछ मान लेते हैं, ठीक है। अब जैसे हमारा M matrix three by three order का दिया हुआ है, इसमें नाइन एलिमेंट होगा, तो हम ले लेते हैं A B C D E F G H ऐसे आई ले लिए। ये देखो थ्री बाई थ्री का ले लिया ऐसे।
अब तो इसका ट्रांसपोज, अगर हमें इसका ट्रांसपोज निकालना हो तो, तो इसका ट्रांसपोज कितना हो जाएगा, तो ए बी सी इधर हो जाएगा, D E F G H I. Okay, अब क्या बोल रहा है कि एम ट्रांसपोज इंटू एम, तो चलिए लिख लेते हैं, यहाँ पर ऐसे लिख लेते हैं M transpose into M, A B C D E F G H I, यहाँ पर है ए बी सी, यहाँ पर डी होगा, बी नहीं होगा, D E F G H I. अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। अब पूरे मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, क्यों नहीं करेंगे, क्यों, क्योंकि केवल इस देखो एम ट्रांसपोज इंटू एम का डायगोनल एलिमेंट का सम कितना होना चाहिए, सेवन होना चाहिए। तो बस आते हम बस डायगोनल एलिमेंट पता करेंगे, ठीक है ना, क्योंकि वही कंडीशन दिया है। चलिए, तो हमें डायगोनल एलिमेंट निकालना है, तो ये पोजीशन निकालना है, ये पोजीशन और ये पोजीशन। तो चलो मल्टीप्लाई करते हैं। तो देखो ये इसको हम इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो पहला आ जाएगा ए वन वन वाला, तो दो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा A square plus B square plus C square. इसको हम मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। अब इसकी पोजीशन चाहिए इसकी, तो इसके लिए हम किससे करेंगे, सेकेंड रो के और इसके, इसके कॉलम से। तो ये कितना आ जाएगा, D square plus E square अब प्लस एफ स्क्वायर। इसको हमें नहीं चाहिए, चलिए ये अब हमें चाहिए ये। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तो इसके इस रो से थर्ड रो से और इसके थर्ड कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे, तो G square plus H square plus I square. Okay, या अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन बोल रहा है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन सम, तो A square plus B square plus C square, D square plus E square plus F square और G square plus H square plus I square, I का भी स्क्वायर होगा। ये कितना है, सेवन है, सेवन है। तो अब ये मैट्रिक्स कितने अलग अलग मैट्रिक्स बनेंगे, अब ये, ये, ये मैट्रिक्स बनाना है हमें, मतलब एम ट्रांसपोज इंटू एम के कितने अलग अलग मैट्रिक्स बनेंगे, ठीक है ना। अब इसका सम कितना हो, डायगोनल का सम कितना हो, सेवन हो। हाँ, एंट्रीज क्या होना चाहिए, अब A B C D E F G H का एंट्री क्या होना चाहिए, एंट्री तो हमारा यही होना चाहिए, ये यही सेट के एलिमेंट होना चाहिए, जीरो या वन या टू।
मतलब A B C D E F G H I का जो वैल्यू होना चाहिए वो या तो जीरो या तो वन या तो टू, क्योंकि क्वेश्चन में दिया हुआ है। अब हमें यहाँ पर कॉम्बिनेशन और परमुटेशन का यूज करना पड़ेगा। देखिए, क्योंकि ये क्वेश्चन मैट्रिक्स के अलावा परमुटेशन और कॉम्बिनेशन से बनेगा। अब चलिए इसमें केस बनाएंगे हम, जैसे केस वन। अब देखो ये पूरा सेवन कब आ सकता है, इसमें कितने, ये देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, और हमें सेवन ही ऐड है, और हमारा ए बी ये सी डी ई एफ का वैल्यू क्या हो, जीरो हो, वन हो और टू ही होना चाहिए, इसी में देखना है। इसका मतलब हम क्या कर सकते हैं, सेवन वन रख सकते हैं और टू जीरो रख सकते हैं, तो आ जाएगा, क्योंकि वन का स्क्वायर करोगे तो वन ही आएगा। तो सेवन हम क्या रख देते हैं, वन, और टू को जीरो रखते हैं। तो ये केस नंबर वन आ गया कि सेवन वंस एंड टू, दो क्या रखते हैं, जीरो, दो को जीरो रखते हैं, टू जीरो। सेवन वन रखते हैं और टू जीरो, मतलब जैसे A B C D E F G की वैल्यू वन रख लिए और एच और वाई की वैल्यू क्या रखें, जीरो रख लिए। अच्छा, तो क्या आ जाएगा, सेवन आ जाएगा। अब बात है कि ये भी तो अलग-अलग कॉम्बिनेशन बनेंगे ना, वन तो सिंगल सिंगल है लेकिन टू क्या है, जीरो है। तो जीरो अगर हम चेंज करते जाएंगे, अब जीरो जैसे एच और आई रखें, फिर जीरो हम जी और एच भी रख सकते हैं, जीरो हम एफ और जी भी रख सकते हैं, जीरो हम ए और बी भी रख सकते हैं। तो अलग-अलग मैट्रिसेस बनेंगे, तो कितने कॉम्बिनेशन बने, तो ये कितने हैं, नाइन में से टू जीरो करना है, तो total combination nine C two बने। देखो अब नाइन सी टू तो वो कितना हो जाएगा, ये nine factorial two factorial nine minus two कितना हो गया, सेवन फैक्टोरियल। तो ये nine into eight into seven factorial और टू इंटू वन और ये सेवन, ये कैंसिल, मतलब थर्टी सिक्स। अगर सेवन वन और टू जीरो रखते हैं तो हमारा मैट्रिक्स कितना बनेगा, थर्टी सिक्स बनेगा। अब केस नंबर टू, अब जितने केस बनेंगे अब देखो तो वन जीरो हो गया, अब टू का भी हमें एंट्री रखना है। देखो टू अगर रखते हैं तो ये देखो सब स्क्वायर है, मतलब टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा, फोर, फिर दूसरा नंबर हम टू नहीं रख सकते हैं, क्यों? क्योंकि फिर टू का स्क्वायर रखेंगे तो फोर, तो फोर फोर एट, हमें चाहिए केवल सेवन ही, मतलब इसमें से कोई एक ही टू रख सकते हैं। तो चलो मान लें कि एक हम टू रखा, तो वन हमने क्या रखा, टू रखा, वन हमने टू रखा एंड ठीक है, तो वन कितने रख सकते हैं, तो वन टू रख दिया तो फोर हो गया, अब बच गया थ्री, इसका मतलब वन कितने रखेंगे, थ्री, मतलब हम थ्री कितना रखें, वन रखें, मतलब वन हमने कितना रखा, टू, ठीक है, और थ्री कितना रखा, वन, थ्री कितना होगा, वन, वन हमारा कितना होगा, थ्री, सॉरी थ्री कितना होगा, वन। अब बच गए कितने, तो सभी जीरो रख लेंगे, तो कितने बच गए अब हमारे पास फाइव बच गए, तो एंड फाइव कितना हो जाएगा, जीरो, फाइव क्या रखेंगे, जीरो, तो सेवन आ जाएगा टोटल। अब ये कितने अलग अलग अरेंजमेंट बने या परमुटेशन कॉम्बिनेशन हुए। अब देखो, अब यहाँ पर हम कॉम्बिनेशन का यूज ना करके अरेंजमेंट करेंगे परमुटेशन का, ठीक है, क्योंकि देखो थ्री वन कितने टाइम्स रख रहे हैं, थ्री टाइम्स, और जीरो कितने टाइम्स रख रहे हैं, फाइव टाइम्स, ठीक है। और नाइन हमारा क्या है, नाइन हमारा एंट्रीज है, देखो यहाँ से ए से लेके आई तक, तो इसमें टोटल मैट्रिक्स कितने बनेंगे, तो देखो ये हो गया नाइन फैक्टोरियल और ये थ्री फैक्टोरियल और ये फाइव फैक्टोरियल, ठीक है। तो अब ये ये कैसे लिखें, तो ये परमुटेशन आप इलेवेंथ में पढ़े होंगे, परमुटेशन का थ्योरी नंबर, परमुटेशन का थ्योरी नंबर थर्ड, कि अगर हमें अरेंजमेंट करना हो, एन ऑब्जेक्ट हो और एन ऑब्जेक्ट में कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट हो जो एक जैसे हो, जैसे आर वन ऑब्जेक्ट एक जैसे हो, are to object एक जैसे हो, तो क्या लिखते हैं, n factorial upon R one factorial into R two factorial, उसी से ये किया गया है। तो यहाँ पर देखो अब इसकी वैल्यू निकाल लेते हैं, ये nine into eight into seven into six into five factorial, three into two into one, और ये आपका फाइव है, ये कैंसिल और ये भी सिक्स कैंसिल, तो ये हमारा कितना आ जाएगा, तो छप्पन नौ, तो ये हमारा कितना आ जाएगा, हो जाएगा पाँच सौ चार। बस अब कोई केस नहीं बनेगा। तो टोटल मैट्रिक्स कितने हो गए, टोटल मैट्रिक्स की संख्या तो पाँच सौ, पहला में कितना बना है छत्तीस, और फिर इसमें पाँच सौ चार कितना हो गया पाँच सौ चालीस। पाँच सौ चालीस मैट्रिक्स बनेंगे जो हमारा कंडीशन दिया है। तो इसका आंसर हो जाएगा फाइव फोर्टी।